kesariya kalakand आज मैं बनाऊँगी। तो यह kesariyakalakand बहुत ही रसीली और स्वादिष्ट बनती है, तो इसे त्यौहार पर आप बना सकते हैं। तो चलिए हम इसे बनाते हैं। इसे बनाने के लिए मैंने हाफ लीटर क्रीम वाली मिल्क ली हूँ और इसे मैं इसकी मैं रबड़ी बनाऊँगी। तो इसे पहले मैं एक बर्तन में आप डाल दें और इसे चलाते रहना है। यहाँ मैंने ब्रिटेनिया का fruit bread ली हूँ, तो ये मार्केट में आसानी से मिल जाएंगी। यहाँ मैंने बादाम और पिस्ता और हाफ टी स्पून इलायची पाउडर ली हूँ और यहाँ मैंने milk powder four table spoon ली हूँ। अब क्या करें, दूध जब आपकी खौल उबाल जाए तो आप उससे हंड्रेड ग्राम दूध को आप निकाल लें, उसमें केसर के पंद्रह से सोलह धागे को डाल दें और उसे अच्छी तरह से मिक्स करके छोड़ दें। अब यहाँ मैंने सारी सामान इकट्ठे कर ली हूँ, जिसमें Sugar है, Milk powder, केसरिया Milk. अब यहाँ हमें ब्रेड को निकालना है और उसके ये ब्रेड के किनारे वाले भाग को हमें हटा देना है और अपने ट्रे के अनुसार ब्रेड को हमें सेट करना है। आप जिस ट्रे में बनाना चाह रही हैं उस ट्रे में इस उसी के हिसाब से आप ब्रेड को सेट कर लेंगी। तो यहाँ मैंने जो ट्रे ली हूँ उसमें मैंने दो दो के जोड़े में सेट की हूँ। ये दो के पेयर में आप सेट कर लेंगी। तो चूँकि केसरिया है, kalakand है, ये बहुत ही स्वादिष्ट लगती है। तो अब यहाँ हमारी दूध उबल रही है, इसे आप चलाते रहेंगे। इस बात का ख़ास ध्यान रखेंगे कि दूध जले ना। यहाँ मैं और फोर table spoon इससे दूध निकालूंगी। तो दूध इसमें Milk powder हमें घोलना है। तो दूध काफ़ी गर्म है, तो यहाँ मैंने दो table spoon इसमें पानी ऐड कर ली हूँ और इसमें चार table spoon आप Milk powder डालकर उसे अच्छी से अच्छे से घोल लें और इस बात का ध्यान रखें कि इसमें लम्स किसी तरह का ना पड़े और इसे फिर आप उबलते हुए दूध में मिला दें, ऐड कर दें और फ्लेम को स्लो रखें। ये रबड़ी स्लो फ्लेम पर अच्छी तैयार होती है। यहाँ मैंने दो table spoon sugar add add की हूँ। आप कम बेसी Sugar कर सकते हैं अपने टेस्ट के अनुसार। तो यह फ्लेम को आप स्लो करते हुए इसे चलाते रहना है ताकि हमारी रबड़ी जले ना, इस बात का विशेष ध्यान रखना है। तो यहाँ रबड़ी हमारी अब गाढ़ी होनी शुरू हो गई है, तो हमें और भी विशेष ख्याल रखना है इसकी। तो ये देखिए हमारी रबड़ी तैयार जब हो जाए तो इसमें हाफ टी स्पून आप इलायची पाउडर को ऐड करके और इसे अच्छी तरह से मिक्स करके गैस स्टोव को हमें बंद कर देना है। बंद करने के बाद दो से तीन मिनट रबड़ी को चलाते रहना, इससे काफ़ी अच्छी रबड़ी तैयार होगी। देखिए मैंने स्टोव को बंद कर दिया है और इसे लगातार चलाते रहें तीन से चार मिनट तक।
अब अब नेक्स्ट हमें करना है कि हमें, हमने जो ब्रेड को सेट किया है उसे आप हटा लें पूरे ब्रेड को, क्योंकि अब यहाँ आप ये रबड़ी की एक पतली लेयर आप चारों तरफ़ ट्रे में फैला दें। इक्वली फैलाना है और उस पर एक एक ब्रेड को अभी डबल ब्रेड नहीं रखेंगी, एक एक ब्रेड, एक लेयर ब्रेड का आप बैठा लें, सेट कर लें और इसके ऊपर जो आप रबड़ी तैयार की है और केसर वाली मिल्क से हमें इक्वली इसे फैलाना है स्पेचुला की सहायता से। और चूँकि यह केसरिया कलाकंद है तो ये इस तो इसमें तो केसर वाली मिल्क जाएगी ही तो इसे भी हमें अच्छी तरह से चारों तरफ़ ब्रेड के ऊपर एक स्प्रेड कर देना है साइड कॉर्नर वगैरह से। तो इससे हमारी ब्रेड अच्छी तरह से केसरिया मिल्क को पी लेती है, जो बहुत ही स्वादिष्ट लगती है। अब हम दूसरे लेयर को इसके ऊपर सेट करेंगे, उसी तरह से सेट कर लें और उसे थोड़ा प्रेस कर दें ताकि वो बैठ जाए। और इसके ऊपर आप केसर वाली दूध को चारों तरफ़ इक्वली फैला दें अच्छी तरह से, ताकि हमारी ब्रेड दूध को अच्छे से पी ले और और जो रबड़ी है बची हुई है उसे हमें उसके ऊपर से चारों तरफ़ फैला देना है, इक्वली फैला देना है। कॉर्नर में भी, चारों साइड के कॉर्नर में भी हमें हमें इसमें लगा देंगी रबड़ी। तो इससे क्या होता है, ये रबड़ी बहुत, ये देखिए उंगली की सहायता से आप चारों कॉर्नर में रबड़ी को पेस्ट कर दें, साट दें और बचे हुए जो भी मिल्क्स हैं थोड़ा ऊपर डाल दें और चारों कॉर्नर में एक एक चम्मच मिल्क को पूरे डाल दें। इससे क्या होता है कि जो केसरिया कलाकंद बनती है वो बहुत ही अच्छी रसीली बनती है और जो मैंने Dry Fruits रखा था उसे उसके ऊपर आप रख कर हल्के हल्के स्पैचुला से आप उसे दबा दें और इसे अब दो घंटे के लिए आप छोड़ दें। दो घंटे के बाद आप इसे स्क्वायर शेप में कट कर लें और दो घंटे में बिल्कुल सेट हो जाएँगे और इसे धीरे धीरे कट कर कर शेप आप डाल दें। ये देखिए, इस तरह से हमें कटिंग करनी है और ये बहुत ही स्वादिष्ट लगती है। आप एक बार इसे ज़रूर बनाएँगी। यह केसरिया कलाकंद यह काफ़ी जूसी मुलायम होती है और बिल्कुल मुँह में घुल जाती है। तो आपको हमारी रेसिपी कैसी लगी आप हमें ज़रूर बताएँगी और एक बार इस रेसिपी को आप ज़रूर ट्राई करेंगी। ये बहुत ही अच्छी स्वीट्स है।